हेलो स्टूडेंट्स, आप लोगों ने बहुत सारे न्यूज़ में और सोशल मीडिया पे सुना होगा कि अभी एक बहुत बड़ा एस्ट्रॉयड आ रहा है हमारे अर्थ के तरफ और हमारे अर्थ से टकराने वाला है, जिसकी वजह से हमारा अर्थ ख़त्म हो जाएगा, नष्ट हो जाएगा। तो क्या इसमें कितनी सच्चाई है? क्या सही में ऐसा कुछ होने वाला है? क्या पास्ट में कभी कोई ऐसा एस्ट्रॉयड हमारे अर्थ से टकराया था या फिर फ्यूचर में ऐसा कोई एस्ट्रॉयड हमारे अर्थ से टकराएगा? इन्हीं सब चीज़ों को हम लोग इस वीडियो में समझने की कोशिश करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, सबसे पहले हम लोग को कुछ टेक्निकल चीज़ इसमें से हम लोग समझ लेते हैं। पहला चीज़ जो होता है, एस्ट्रॉयड किसको बोलते हैं? तो एस्ट्रॉयड उस ऑब्जेक्ट को बोलते हैं जो कि स्पेस में बिना किसी ऑर्बिट के घूम रहे हैं, या फिर हो सकता है उसका कुछ ऑर्बिट हो और हमको पता नहीं हो। ओके, उसको हम लोग आवारा ग्रह भी बोलते हैं, जो कि स्पेस में अनवांटेड रूप से जो है मूव कर रहे हैं। ओके, तो एस्ट्रॉयड मतलब ये हो गया। सेकेंड चीज़ होता है ऑर्बिटल प्लेन। इसको हम लोग थोड़ा डिटेल्स में समझने की कोशिश करते हैं। ऑर्बिटल प्लेन क्या होता है? तो ऑर्बिटल प्लेन को हम लोग ऐसे समझ सकते हैं कि फॉर एग्जांपल कि आप एक प्लेट ले लीजिए और उसमें बहुत सारे कांच की गोली डाल दीजिए और उस कांच की गोली को अपने हाथों से आप घुमाइए, तो वो जो कांच की गोली होगी वो जो है उस प्लेट के प्लेन में ही ऐसे मूव करेगा, वो प्लेन से बाहर नहीं जाएगा। ओके, आई होप कि आप समझ रहे होंगे कि कांच की गोली जो है प्लेट के प्लेन में ही ऐसे मूव करेगा, वो ऊपर नीचे ऐसे मूव नहीं करेगा। ओके, तो कांच की गोली सेम प्लेन में मूव कर रहा है। ओके, तो हमारे जो हमारा जो सोलर सिस्टम है उसमें जितने भी प्लेनेट हैं वो सारे प्लेनेट एक ही प्लेन में जो है मूव कर रहा है, जिसको हम लोग ऑर्बिटल प्लेन बोलते हैं। ओके, जितने भी प्लेनेट हैं वो सारे एक ही प्लेन में मूव कर रहे हैं, जिसको हम लोग ऑर्बिटल प्लेन बोलते हैं। आई होप कि आप ऑर्बिटल प्लेन समझ गए होंगे। ओके, अब नेक्स्ट चीज़ हम लोग समझते हैं। मैं इस इमेज को थोड़ा सा बड़ा करता हूँ, आपको दिखाई देगा। चलिए, हमारे सोलर सिस्टम के इस ऑर्बिटल प्लेन को आप देखिए, इसमें आपको दो ऑर्बिट पे ध्यान देने की ज़रूरत है। एक ऑर्बिट है हमारा ये ग्रीन वाला जो कि जुपिटर का ऑर्बिट है, और एक ऑर्बिट है ये मार्स का। ओके, और मार्स के बगल में ये येलो वाला हमारे अर्थ का ऑर्बिट है। तो जुपिटर और मार्स के ऑर्बिट के बीच में ये ढेर सारे जो एस्ट्रॉयड हैं ये एस्ट्रॉयड बेल्ट कहलाते हैं। एस्ट्रॉयड बेल्ट हमारे सोलर सिस्टम का एस्ट्रॉयड बेल्ट। इसमें ढेर सारे एस्ट्रॉयड हैं, छोटे छोटे और बहुत बड़े बड़े भी, जो कि इसी प्लेन में, सेम प्लेन में, यानी कि जिस प्लेन में सारे प्लेनेट मूव कर रहे हैं उसी प्लेन में ये एस्ट्रॉयड भी मूव कर रहे हैं स्टूडेंट्स ऐसे। ओके, आप समझ रहे होंगे मैं क्या बोल रहा हूँ कि ये एस्ट्रॉयड बेल्ट जो है, एस्ट्रॉयड बेल्ट जो कि जुपिटर और मार्स के ऑर्बिट के बीच में है, ये भी सोलर सिस्टम के प्लेन में ही मूव कर रहे हैं। तो कोई दिक्कत नहीं है, मूव कर रहा है तो कर रहा है, जैसे सारे प्लेनेट मूव कर रहे हैं वो भी मूव कर रहा है, उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है। ओके, अब हम लोग समझने की कोशिश करते हैं कि अभी जो एस्ट्रॉयड आने वाला है उसका क्या ऑर्बिट है और उसका क्या प्लेन है। ओके, तो स्पेस में बहुत सारे ऐसे ऑब्जेक्ट हैं जो कि हमारे सोलर सिस्टम के इस प्लेन में मूव नहीं कर रहे हैं। ऐसे बहुत सारे ऑब्जेक्ट ऐसे भी हैं जो कि हमारे प्लेन को ऐसे क्रॉस कर रहे हैं। बहुत सारे ऑब्जेक्ट ऐसे भी होंगे जो कि सन के अराउंड ऐसे मूव कर रहे होंगे। स्पेस में बहुत सारे ऑब्जेक्ट मूव कर रहे हैं और ये ज़रूरी नहीं कि वो सारा ऑब्जेक्ट हमारे सेम ये सोलर सिस्टम के प्लेन में ही मूव करे, ऐसा ज़रूरी नहीं है। ओके, तो चलिए अब देखिए, अभी इस एस्ट्रॉयड की कहानी हम लोग समझते हैं कि जो एस्ट्रॉयड के बारे में बताया जा रहा है कि ये धरती से टकराने वाला है, तो इसका ऑर्बिट हम लोग कुछ इस तरीके से समझते हैं कि ये जो वाइट वाला ऑर्बिट आपको दिख रहा होगा, ये ये ऑर्बिट उस एस्ट्रॉयड का है जो कि हमारे सोलर सिस्टम के प्लेन में नहीं है। हमारे सोलर सिस्टम के प्लेन को क्या कर रहा है, ये क्रॉस कर रहा है। ओके, तो जब ये हमारे सोलर सिस्टम के प्लेन को क्रॉस कर रहा है तो ये कुछ ऑर्बिट जो है हमारे प्लेनेट के उसको भी क्रॉस कर रहा है। ऑब्वियस सी बात आप देख रहे हैं यहाँ दो तीन ऑर्बिट है जिसको कि ये क्रॉस कर रहा है। ओके, तो फिर यदि ये एस्ट्रॉयड इस ऑर्बिट में मूव करते करते यहाँ पे आए और ये वाला ऑर्बिट जो है, ये एस्ट्रॉयड का ऑर्बिट ये अर्थ के ऑर्बिट को क्रॉस करे और सेम टाइम पे अर्थ भी यहीं पे मौजूद हो और ये एस्ट्रॉयड भी यहीं पे आ जाए, तो फिर टकराने की संभावना बनती है। या फिर ये ऐसा भी हो सकता है कि ये एस्ट्रॉयड इधर से आ रहा हो और इस टाइम में यहाँ पे पहुँचे और इसी टाइम में अर्थ भी यहीं पे हो, तो हो सकता है कि यहाँ पे टकराने की संभावना बन सकती है। तो दो ऐसी संभावनाएँ हैं जहाँ पे कि टकराने की संभावना हो सकती है। ओके, तो चलिए अब हम लोग समझते हैं कि ये जो एस्ट्रॉयड है जिसके बारे में बताया जा रहा है, तो उसका ऑर्बिट क्या रियली में हमारे अर्थ के ऑर्बिट को क्रॉस करता है या नहीं करता है। ओके, या फिर एक संभावना और हो सकती है कि हो सकता है कि ये जो है एस्ट्रॉयड का ऑर्बिट, ये ऑर्बिट जिसमें कि एस्ट्रॉयड आ रहा है, उसका ऑर्बिट हमारे अर्थ के ऑर्बिट से नज़दीक है। फॉर एग्जांपल ये एस्ट्रॉयड का ऑर्बिट है और ये हमारे अर्थ का ऑर्बिट है, तो हो सकता है इसकी दूरी बहुत कम हो। तो कम होने की वजह से भी क्या होता है कि अर्थ का जो ग्रेविटेशनल फील्ड होगा उसके वजह से एस्ट्रॉयड इसके तरफ खिंचा हुआ चला है, तो ये भी हो सकता है यदि दूरी कम हुई तो। तो दो संभावनाएँ बन सकती है, या तो या तो इस एस्ट्रॉयड का ऑर्बिट जो है, या तो इस एस्ट्रॉयड का ऑर्बिट हमारे अर्थ के ऑर्बिट को क्रॉस करे, या फिर इस एस्ट्रॉयड का ऑर्बिट हमारे अर्थ के अर्थ से इतना नज़दीक हो कि उसका ऑर्बिट अर्थ के ग्रेविटेशनल इन्फ्लुएंस का शिकार हो जाए, जिसकी वजह से वो अर्थ की तरफ खिंचा हुआ चला जाए। तो दो तरीका हो सकता है टकराने का। तो चलिए देखते हैं कि सबसे पहले हम लोग समझते हैं कि क्या एस्ट्रॉयड का जो है ऑर्बिट हमारे अर्थ के ऑर्बिट को क्रॉस कर रहा है या नहीं। तो मैं आपको बता दूं कि जिस एस्ट्रॉयड के बारे में अभी बात हो रही है, तो इसका ऑर्बिट जो है हमारे अर्थ के ऑर्बिट से लगभग जो है एट लूनर डिस्टेंस पे स्थित है, यानी कि हमारे अर्थ के ऑर्बिट से एट लूनर डिस्टेंस है इसका। अब लूनर डिस्टेंस किसको बोलते हैं, इसको हम लोग ऐसे समझते हैं कि हमारे अर्थ से मून के बीच के डिस्टेंस को बोलते हैं वन लूनर डिस्टेंस। ओके, तो आप लोग समझ सकते हैं कि एट लूनर डिस्टेंस मतलब क्या हुआ। एट लूनर डिस्टेंस मतलब हमारे अर्थ से जितना दूर चांद है उससे आठ गुना ज़्यादा दूर है इस एस्ट्रॉयड का ऑर्बिट जिसके बारे में बताया जा रहा है। जैसा कि आप इस टेबल में भी देख पा रहे होंगे कि सबसे ऊपर में ही दिया हुआ है कि 8.08 लूनर डिस्टेंस हमारे अर्थ के ऑर्बिट से ये दूर है। इस टेबल में और भी ढेर सारे एस्ट्रॉयड आपको दिखाई दे रहे होंगे जो कि हमारे अर्थ के ऑर्बिट से डिफरेंट दूरी पर जो है है अभी प्रेजेंट में। तो ऑब्वियस सी बात है कि हमारे अर्थ के ऑर्बिट से, अर्थ के ऑर्बिट से इस एस्ट्रॉयड की ऑर्बिट बहुत दूर है, जिससे कि बिल्कुल भी हमारे अर्थ के ऑर्बिट को क्रॉस नहीं कर रहा है और टकराने की संभावना तो बिल्कुल है ही नहीं, क्योंकि हमारे अर्थ के ऑर्बिट को क्रॉस नहीं कर रहा है। तो ये तो पहली संभावना हुई। दूसरी संभावना कि क्या ये डिस्टेंस इतना है कि हमारे अर्थ के ग्रेविटेशनल फील्ड से बाहर रहे वो, यानी कि अर्थ के ग्रेविटेशनल इन्फ्लुएंस के अंदर वो नहीं आ जाए ताकि वो अर्थ की तरफ खींचा जाए। तो बिल्कुल भी नहीं है, ये दूरी लगभग हमसे इतनी दूरी है कि हमारे अर्थ का ग्रेविटेशनल फील्ड वहाँ तक नहीं पहुँचता है। तो दोनों ही केस में जो है इस एस्ट्रॉयड को हमारे अर्थ से टकराने की संभावना बिल्कुल भी नहीं है। ओके, आई होप कि आप समझ पा रहे होंगे। ये तो हुई वर्तमान परिघटना के बारे में चर्चा। अब हम जानते हैं कि क्या पास्ट में कहीं भी कुछ ऐसा हुआ है कि कोई एस्ट्रॉयड हमारे अर्थ से टकराया हो और उसकी वजह से अर्थ पे कुछ नुकसान हुआ हो। तो बिल्कुल ऐसा माना जाता है कि पास्ट में जो हमारे अर्थ पे डायनासोर की प्रजाति थी वो जो ख़त्म हो गई, तो वो इसी वजह से हुई होगी कि कोई एस्ट्रॉयड जो हमारे अर्थ से टकराया होगा। क्या फ्यूचर में ऐसी कुछ संभावना है टकराने की? तो बिल्कुल ऐसा हो सकता है कि कुछ ऐसा एस्ट्रॉयड या फिर कुछ ऐसा ऑब्जेक्ट हो जो कि हमारे अर्थ के ऑर्बिट को क्रॉस करे, हमारे अर्थ के ऑर्बिट को क्रॉस करे और सेम टाइम में अर्थ भी उसी क्रॉस सेक्शन पे मौजूद हो, तो फिर ऐसा पॉसिबल है। तो फ्यूचर में ऐसी संभावना है कि कोई ऐसा ऑब्जेक्ट स्पेस में हो जिससे कि हमारे अर्थ का टक्कर हो सकता है। ओके, आई होप कि आप समझ रहे होंगे।